बड़ी सुंदर तरीके से आपने बताया कि किस तरीके से पूजा का महत्व है और रावन को लेकर बहुत सारे लोगों के मन में कन्फूजिन भी होगा आप खबरे सुनते होंगे कि रावन की पूजा की जाती है तो इसके पीछे की सच्चाई क्या है ये भी संजीव अगनी हो का हम उचारण कर सकते हैं देखिए अपने आप में दिशेरा प्रतीक ही विजे का है धर्म का प्रतीक है कहीं न कहीं दुष्टों के संगहार का प्रतीक है हमारे जीवन में हमें कई प्रकार की विपत्तियां मिलती हैं कई प्रकार के शत्रू मिलते हैं कभी वो परिवार में हमारा शत्रू बनता है कई भाव का अभाव हमारा शत्रू बनता है कहीं पर रोग हमारे शत्रू बनते हैं तो जीवन में बहुत से स्थान एक पराणी और उसका सामना होती है उसी वायू को जब आप मंत्रों के द्वारा एनरजाइज कर देते हैं तो अब उस वायू को जब आप स्वास के रूप में ग्रहन करते हैं तो आपको उसकी पौवर जो है कहीं न कहीं आप उसको अपने शरीर के अंदर लेते हैं मान लीजे आपको बहुत शत्रू पर पर जाब करें या मानसिक प्यकर जाब करते हैं तो निश्य रूप से आपको अपने हर शेत्र में जीत मिलती है विजय मिलती है साथ साथ अगर किसी के कोड केसिस हैं मंतरों के साथ साथ कुछ छोटे चोटे उपाइग भी होते हैं जो आपको करने चाहिए मसलन अगर आपके कोट केस और आपकी तारीक कोट की आई हुई है तो मुपे आप तीन काली मिर्च और थोड़ा सा शक्कर रखके घड़ से पहला कदम आप बहार निकाल के निकलें साथ में हनुमान जी को संकट मोचन माना जाता है भगवान राम के परमभक्त जिनके हिदे में भगवान राम कवास है जिनके कंड कड में भगवान राम कवास है उन हनुमान जी की उपासना करने से आपको हर कारे के जितने भी विग्न है वो शांत हो जाते है ऐसा करने से अग करके उनका आशिरवात प्राप्त करके और हनुमान जी का एक स्तोत्र है जो बहुत ही पॉवर्फुल स्तोत्र है उसको बोलते हैं पंच मुखी हनुमान स्तोत्र इस स्तोत्र का अगर आप पाठ करके निकलते हैं और साथ में हनुमान जी के बीज मंत्र ओम हंग हनुम अताय नम का आप पार्ट करते हैं आप राजिता मंत्र का पार्ट करते हैं तो आपके शत्रों का शीग्र दमन होता है विजे की प्राप्ति होती है